मूंग दाल की कचौरियाँ तो आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन थोड़ा अलग तरह से बनी गेहूं के आटे की ये टेस्टी और खास्ता कचौरी के सामने आपको हलवाई वाली कचौरी समोसा भी फीका लगेगा। तो यहाँ मैंने दो कप गेहूं का आटा ली है और इसके साथ में लेंगे आधी छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच पिसी हुई चीनी, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हलवाई लोग ये कचौरी को नॉर्मली मैदे से ही बनाते हैं, लेकिन आप गेहूं के आटे से इसे बनाकर देखना, ये भी बहुत ही खास्ता और टेस्टी बनेगा। और साथ में ऐसे थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल देना तो कलर भी एकदम हलवाई जैसा ही आएगा। और अब इसमें मैं डालूँगी एक चौथाई कप जितना घी। तो घी को मैंने मेल्ट करके ली है। जमा हुआ घी अगर एक चौथाई कप लेंगे तो वो बहुत ज्यादा हो जाएगा। और हो सके तो आप आटे को घी से ही मोइन करना, इसे टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। और जितने अच्छे से आप ऐसे इसे मसलते हुए मोइन करेंगे, ये कचौरिया उतना ही ज्यादा खास्ता बनेगा और बहुत देर तक ये खास्ता ही रहेगा, चाहे आप इसे स्टोर भी कर ले। ये देखिए अभी आटे में कितने अच्छे से मुट्ठी बन रहा है। तो अभी इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालूंगी और इसका एक सेमी सॉफ्ट आटा तैयार करूंगी। मतलब ये समोसे के आटे की तरह हार्ड भी नहीं होगा और पूरी के आटे की तरह सॉफ्ट भी नहीं होगा। और अगर आप मैदे से इसे बना रहे हैं तो हल्का गर्म पानी से इस आटे को गूंथना, फिर लचक बहुत ही बढ़िया आएगा। ये देखिए अभी आटे को बिल्कुल इतना सा सॉफ्ट रखेंगे। तो अभी ऊपर से थोड़ा सा घी और लगा के आटे को थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। इसे रेस्ट होने के बाद भी ये ऊपर की परतें सूखेगा नहीं। और अब इसे करीबन 15-20 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। और तब तक मिक्सी के जार में लेंगे एक बड़ी चम्मच जीरा, डेढ़ बड़ी चम्मच साबुत धनिया, डेढ़ बड़ी चम्मच सौंफ और दो सूखी लाल मिर्च को ऐसे तोड़ के डालेंगे। इससे ये अच्छे से पीस जाएगा। और इसे मैं बिल्कुल दरदरा सा पीस लूंगी। और अब इस कप में करीबन एक चौथाई कप पानी डालेंगे और साथ में आधी छोटी चम्मच हींग डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये हींग वाले पानी को मैं स्टफिंग में यूज करूंगी। तो अभी इसे अच्छे से मिला के साइड में रख दूंगी। और अब पैन में डालेंगे करीबन तीन बड़ी चम्मच तेल। और तेल हल्का सा गर्म होते ही इसमें डाल देंगे आधा कप जितना बेसन। और बिल्कुल लो फ्लेम पर हम बेसन को थोड़ी देर भून लेंगे। तो बेसन जैसे जैसे भूनता जाएगा ये बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। और इसे आप बिल्कुल लो फ्लेम पर ही भूनना, क्योंकि फ्लेम को अगर थोड़ी सी भी ज्यादा कर देंगे तो बेसन जल जाएगा। और इसे छोड़ना भी नहीं है, ऐसे ही थोड़ी देर कंटिन्यू चलाते हुए इसे भून लेंगे। और बेसन बहुत जल्दी से भून भी जाता है। ये देखिए करीबन तीन चार मिनट में ही ये एकदम लिक्विड फॉर्म में आ चुका है और भूनने की एक बहुत अच्छी सी भीनी भीनी खुशबू भी निकल रहा है। तो अभी मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाल के एक बार चला दूंगी, क्योंकि पैन अभी काफी गर्म है तो नमक के साथ एक बार इसे चला देंगे तो मसाला डालते डालते ये बेसन जलेगा नहीं। और अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ी चम्मच कसूरी मेथी, आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला।
और ये जो धनिया जीरा सौंफ को मैंने पीस के रखी थी, देखिए ये बिल्कुल ऐसे दरदरा सा होगा तो इसे भी डाल देंगे और एक बार बेसन के साथ इन सबको मिला दूँगी। अभी भी मैंने फ्लेम को ऑन किया नहीं है और मैंने दो बड़ी चम्मच मूंग की दाल और दो बड़ी चम्मच उड़द दाल को एक साथ मिलाकर ली है। इससे कचौड़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो मैंने क्या किया, ये दोनों दाल को दो तीन बार ऐसे पानी को छान छान के अच्छे से धोया और फिर इसमें पानी डाल के इसे करीबन दो घंटे के लिए भिगो कर रख दी थी। तो दाल पूरा डूब जाए इतना पानी डाल के इसे भिगोना है। और अभी देखिए दो घंटे भिगोने से ये दाल काफी फूल चुका है और अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुका है। तो इसे पीसना बिल्कुल भी नहीं है, सारे पानी को छान के दाल को साबुत ही पैन में डाल देंगे और अब फ्लेम को ऑन करके बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें डालेंगे ये हींग वाला पानी और अब सारे चीजों को अच्छे से मिलाएँगे और लो फ्लेम पर ही इन सबको थोड़ी देर भून लेंगे। तो हींग को आप डायरेक्ट मत डालना, ऐसे पानी में भिगो कर ही डालना, इससे हींग इस मिक्सचर के साथ बहुत अच्छे से मिक्स होगा। तो सारे चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐसे पानी छिड़केंगे और इस मिक्सचर को भूनेंगे। इससे बेसन अच्छे से फूल जाएगा और ये दोनों दाल भी बहुत अच्छे से कुक हो जाएगा। मतलब भिगोने से दाल काफी हद तक सॉफ्ट हो चुका है और ऐसे पानी छिड़क के भूनेंगे तो ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा, पूरा पक जाएगा। लेकिन बहुत सारा पानी एक साथ डाल के इन दोनों दाल को पूरी तरह से गलाना नहीं है। तो देखिए जैसे जैसे ये भुन रहा है इसका कलर भी चेंज हो रहा है और इसमें से बहुत बढ़िया एक खुशबू भी निकल रहा है। तो हींग वाला पानी को छोड़ के मैंने यहाँ पे करीब करीब एक कप जितना पानी यूज करी है और ये स्टफिंग को बनाकर आप कई दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये देखिए थोड़ी ही देर में ये मिक्सचर एक डो फॉर्म में आ चुका है और अभी पैन को भी छोड़ने लगा है। तो इसे और भूनना नहीं है, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। और इधर आटा भी अब अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसमें से एक पूरी जितना छोटा सा लोई तोड़ लेंगे, ये देखिए। तो अब इसे अच्छे से गोल करेंगे और थोड़ा-थोड़ा सूखा आटा लेके इसे एक कटोरी जैसा बना लेंगे। तो इसे ऐसे साइड से थोड़ा-थोड़ा दबाते हुए घुमाएँगे और कटोरी बना लेंगे। मतलब ये साइड वाला पार्ट थोड़ा पतला होगा और ये बीच वाला थोड़ा मोटा रहेगा, इससे कचौरी फटेगा नहीं। और अब ये थोड़ा सा मिक्सचर को लेकर एक छोटा सा बॉल बना लेंगे और इसे बीच में रख के इस कटोरी को चारों तरफ से समेटते हुए कटोरी के मुंह को बंद कर देंगे। इसे आप अच्छे से सील जरूर करना, वरना कचौरियाँ यहीं से खुल सकता है। और ये एक्स्ट्रा पार्ट को वापस से डो में मिला देंगे और फिर इसे हल्के हाथों से चपटा करेंगे और हथेलियों से ही थोड़ा सा ऐसे फैला देंगे। इसे बेलना नहीं है, ऐसे हल्का हल्का सा दबाते हुए फैलाएंगे तो अंदर की स्टफिंग भी चारों तरफ फैल जाएगा। ये देखिए।
तो अब इसी तरह बाकी के कचौड़ियों को भी बना लेंगे। और अब इसे मैं फ्राई कर लूँगी। तो ये तेल को मैंने एकदम ही हल्का सा गरम करी है। अब कढ़ाई में जितना आएगा उतना ही कचौरियाँ डाल देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर धीरे धीरे इन सबको फ्राई करेंगे। तो डालने के तुरंत बाद ही इसे बिल्कुल भी चलाना या पलटना नहीं है। थोड़ी देर तेल में इसे सेट होने देंगे। थोड़ी ही देर में देखिए, ये अपने आप ही तेल में कैसे तैरने लगा है। तो जब ये ऐसे तैरने लगे, तब एक एक करके इन सबको पलट देंगे और ऐसे थोड़ी थोड़ी देर में इसे पलटते रहेंगे तो चारों तरफ़ से ये बिल्कुल एक जैसा ही फ्राई होगा। लेकिन इसे आप बिल्कुल लो फ्लेम पर ही फ्राई करना, इससे ये कचौरियाँ बहुत ज़्यादा खास्ता बनेगा और बहुत देर तक खास्ता ही रहेगा। लेकिन फ्लेम को अगर ज़्यादा करेंगे तो ऊपर से ये कलर पकड़ लेगा, लेकिन अंदर की लेयर कच्चा ही रहेगा और खास्ता भी नहीं बनेगा। ये देखिए, ये कचौरियाँ बहुत अच्छे से अब फ्राई हो चुका है और देखिए, एक भी कचौरी तेल में बिखरा नहीं है। अभी इसे मैं निकाल लूँगी। तो यही बस छोटे मोटे कुछ ट्रिक्स है। अगर इसे आप फॉलो करके इस कचौरियों को बनाएँगे तो ये हलवाई से भी ज़्यादा टेस्टी और खास्ता बनेगा। और एक चीज़, दूसरे बैच को तेल में डालने से पहले फ्लेम को थोड़ी देर ऑफ़ करके आप तेल को थोड़ा सा ठंडा ज़रूर कर लेना, क्योंकि अभी तेल का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है। इससे हर कचौरी का टेक्सचर बिल्कुल एक जैसा ही होगा। तो देखिए, ये कितना बढ़िया और खास्ता बना है। और जितना बढ़िया ये देखने में आपको लग रहा है, टेस्ट में ये उससे भी काफ़ी बढ़िया है। तो मुझे बताना ज़रूर ये बेसन दाल की कचौड़ी आपको कैसी लगी। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।